मारूती चीजों को adopt करना जानता है, उसको पता है कि अपने buyers को क्या चीज किस तरीके सर deliver करनी है, एक time था जब मारूती इंडिया में सबसे ज़्यादा गाड़ियां बेशता था, आज भी बेशता है, लेकिन धीरे धीरे वो जगा Tata Motors adopt करती जारी है, Tata Motors से मारूती ने एक चीज अड़ाप्ट कर ली और वो है black color, नेक्सॉन का जब dark edition आया था तो लोगों को काले color का चसका चड़ गया था, अब मारूती ने उस चीज को adopt किया तो अल्टो से लेकर एक्चल 6 grand विटारा तक आपको हर गाड़ी में black color मिलता है, मारूती से ले रह जिनने day to day बहुत heavy traffic में चलना है, mileage बहुत अच्छा चाहिए है, गाड़ी practical हो, अच्छी दिखती हो, space अच्छा मिल जाए, boot space अच्छा मिल जाए, engine से related कोई दिक्कत ना आए, ज्यादा सरदर्दी जिनने नहीं चाहिए, उन्हें मारूती की सिलारियो चाहिए, इस गाड़ हर चीज highlight हो रही है, headlamps highlight, foglamps highlight, even then ये सामने जो थोड़ा-थोड़ा chrome के straps है, logo है, ये तक highlight हो रही है और गाड़ी की पूरी profile awesome लग रही है, awesome, ये top of the line variant है, ZXI plus, वैसे ZXI plus की कीमत होती है, 6,60,000 रुपे, एक्शो रुप, ये AMT की साथ है, तो लगबग वही 50-55,000 पड़ती है, X-Show Room, क्या-क्या आपको यहाँ पर safety के तौर पर मिलता है, comfort के तौर पर मिलता है, convenience के लिए मिलता है, हम हर चीज की बात करेंगे, black color के साथ इस गाड़ी में और क्या-क्या जच रहा है, वो भी आपको ज़रूर बताऊंगा, सबसे पहले जब आप सिलैरियो की front profile दिखते है न, तो यह गाड़ी बड़ी interesting सी लगती है, specially अगर मैं आपको सही बताऊं, तो जो इसका यह उपर आप grill का design देखते हैं, नीचे जो आप design देखते हैं, इसकी वज़ा से यह गाड़ी मुझे उन लोगों के लिए बहुत suitable लगती है, जहाँ पर ladies ने, लड़क आपको मिल जाते हैं, और यह जो आप grill देख रहे हैं, छोटे-छोटे इसके उपर bits जो है, वो net type का design कर रखा है, Suzuki का logo और यह जो chrome के strap है, यह भी काफी interesting दिखती है, side में जब आप सच होते हैं, तो यह है Silario की overall profile, black color के साथ इस गाड़ी बहुरी ही interesting सी लग रही है, इसकी length 365 mm की है, और wheelbase almost 2435 mm की आसपास है, यहाँ पर आपको black color के alloy wheel मिलते हैं, तो black के साथ black जो compliment कर रहा है, वो बहुत मज़े का है, R15 size एक decent सा size है, और यहाँ पर आपको tires जो है, वो Yokohama के blue earth मिलते हैं, जो की बहुत अच्छे tires मी है, यहाँ पर आगे disc, feature normal drum brakes, ABS, EBD, heel assist जैसे आपको यहाँ पर मारूती दीता है, अब अगर आप यहाँ पर देख रहे हैं, तो black color का ही आपके पास ORVM है, यानि की body color, normal turn indicator, यह flip and flop वले जो आप door handles देखते हैं, वो आपको यहाँ पर मिलते हैं, request sensor यह अलग से दिया गया है, और यह चीज black color में बुरी नहीं लग रही ह दिखी होंगी, जहाँ पर black color पहले नहीं आता था, तो मुझे यह चीज बड़ी अटपटी सी दिखाई देती थी, अब black के साथ black तो बड़ा ही mature सा feel आपको मिल जाता है, जहाँ पर कोई भी चीज unnecessary highlight नहीं हो रही है, बुरी नहीं लग रही है, काफी उस चीज को वो compliment कर र देगा, रेयर में आजाईए, पीछे जब आप switch होते हैं, तो यहाँ पर आपको गारी की maturity और उसके designs और उभर के सामने आते हैं, reason, reason है यह black and red का combination, क्या मज़ा आता है गारी को पीछे से देखते ही, एक तो यह droplet style के जो इसके tail lamps है, बहुत सुन्दर लगते हैं, इस गारी यहाँ पर जो है, वो केवल आपको मिलते है, reverse parking sensors, camera नहीं आता, अब तीछे भी देखिए, यह चीज highlight होती थी न, request sensor, लेकिन black color के साथ नहीं हो रही है, जो कि बहुत सही चीज है, सिलेरियो की branding, सुजुकी का logo, wiper, washer, defogger, और उपर एक high mounted, normal stop lamp, वो भी LED नहीं है, अच्छा space की बात करूंगा, तो almost 314 या 315 लीटर के आसपास का आपको boot space मिलता है, loading lip काफी हाई है, मतलब आपको अगर बहुत ज़्यादा heavy trolleybacks रखने है, तो definitely थोड़ी सी महनत करनी पड़ेगी, लेकिन इस segment की गाड़ी से यह चीज़ definitely आप compromise कर सकते हैं, लेकिन space काफी अच्छा ह वो यहाँ पर face नहीं करनी पड़ेगी, तो आपको सही बताओ, गाड़ी के front facies से भी ज़्यादा interesting, सिलारियो का black color में इसकी rare profile लग रही है, मजा आ रहा है, और एक तक गाड़ी को देखते रहने का मन जरूर कर रहा है, यह color इस गाड़ी को compliment कर रहा है, वैसे मुझे personally सिला की capacity patrol tank के आपको मिलती है, 32 liter की, 32 liters, अब आज है यह जड़ा cabin में, और cabin में जब आप स्वेच होते हैं, हमें सबसे पहले चाहिए चाबी, यह चाबी है जो आपको सिलारियो के साथ मिलती है, वही मारूती की typical चाबी, पीछे इस तरीके से blue tone, Suzuki का logo, lock और unlock, यह दो option आपके प यहां पर रखता हूँ, और मैंने अगर यह गाड़ी का ignition on किया, तो आप देख सकता है कि ORVM इसके unfold हो चुके है, ORVM से आपको power adjustment मिलता है, लेकिन इसके controls यहां डोर पर नहीं आते हैं, यहां पर आपको controls दिये गए हैं, आप इसके used to हो जाएंगे, शुरू-शुरू में ह वो भी all black है, लेकिन बीच-बीच में जहां पर यह silver के touch-ups दिये गए हैं, इसकी वज़े से गाड़ी थोड़ी सी mature feel होती है, नीचे एक proper dead pedal मिलता है, अब यहां पर वाई साब, EMT का option आपके पास है, तो brake और acceleration के आपके बास बड़िया space है, fuel filling lead आप यहां से easily खोल सकते हैं और गाड़ी का hood अगर आपको खोलना है, तो यह option है, यहां पर आपको mechanical headlight leveling मिलती है, यानि आपको electrical, वो जो button आजकर हम देखते हैं, वो चीज नहीं दी गई, जो कि मेरे साब से होना चाहिए था, यहां पर आपको electronic stability program, जो है enable, disable करना है, तो आपको कर सकते हैं, और idle start and stop and go जो है, वो आपको मिलता है, seat है fabric की है, लेकिन यह black color की fabric seats जो है, वो definitely काफी comfortable है, headrest जो है, वो आपको fixed मिलते हैं, लेकिन, यह seats आपको काफी comfortable मिल जाती है, मज़ा आता है, इन seats पर बैठने का काफी kushni seats है, quality से मारूती ने कोई खासा compromise नहीं किया, seat में आपको driver side में इस त आत पगरा रख सकते हैं, कहीं पर fabric या soft touch नहीं दिया गया, सिर्फ texture अलग अलग हैं, जिसकी विएसे सोड़ा interesting सा feel होता है, यहाँ आपको bottle holder, थोड़ा extra space, speaker की placement, speaker आपको 4 मिलते हैं, चारो ही दरवाजों में speakers हैं, twitter नहीं दिये गए, और यह compliment करते हैं, इस 7 इंच के touchscreen infotainment system के साथ, यह system मारूती का जो है, हमने बहुत सारी गाड़ी मारूती के देखा है, अच्छा काम करता है, इस system से related कोई ज़्यादा बड़ी, आपको दिक्कते face नहीं करनी पड़ती, और अगर आप चाहें, तो बहुत easily जो हैं, इस से अपना device वगर आप easily connect कर सकते हैं, connectivity से related आपको कोई issue नहीं आता, apple car play, android auto, आप easily इसमें use कर पाते हैं, यह controls जो है, वो आपको power window के मिलते हैं, यह driver side वाली आप देख रहे हैं, one touch में आपको up भी मिलती है, sorry down मिलती है, लेकिन यह आप जो है, वो one touch में आपको नहीं मिलेगी, यहाँ पर आपको hold करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको इस तरीके से manually lock, safety locks, जो है वो यहाँ पर मिल जाते है, climate control, यह manual रहेगा, automatic में ही मिलेगा, वैलवोट का power socket, USB और AUX के ले port आपको जो है वो नीचे मिलेगा, यहाँ पर थोड़ा extra space है, और यहाँ आपको दो cup holders, जो है वो मिल जाते हैं, यह इसका AMT transmission है, तो उसका gear knob बगएर आपको यहाँ मिलेगा, थोड़ा extra space, यहाँ पर आपको utilized तो आप इसे करने से रहे, सब समान जो रखो को भागेगा इधर उधर, और यहाँ पर भी कोई cup holders बगएरा, मारू तो इस प्रीच को वैसे use कर सकता था, पता नहीं क्यों नहीं करा, शायद design ब सामने अगर आप देखेंगे, तो यह एक storage आपके पास और रहेगा, dropbox जो है, वो काफी अच्छे size का है, गाड़ी की manual वगएरा, सब चीजे रखने के बाद यह आप इसे बहुत अच्छे से utilize कर पाएंगे, यह dashboard का जो layout है, वो interesting feel होता है, कहीं से भी ऐसा बुरा नहीं लग देना है वो, और इधर जो है, इस infotainment system से related, आपको track आगे पीछे करना है, volume कम ज़्यादा करनी है, mute करना है, वो आप कर सकते हैं, यहाँ पर आपको wiper के stock मिल जाते हैं, और इधर आप देखेंगे, तो head lamp और turn indicator के stocks जो है, वो आपको मिलेंगे, steering में अगर मैं adjustment की बात को meter, fuel economy, यह सब चीज़े आप यहाँ पर जो है, वो आपको मिल जाते हैं, उपर आप स्विच होएंगे, तो यहाँ पर visor के उपर एक quantity meter, यहाँ पर grab handle देख रहे हैं, fixed मिलेगा, seatbelt, fixed मिलेंगी, यहाँ पर hyalogen base, इस तरीके से reading light आपको मिल जाएगी, mic यहाँ पर दिया ग यह गाड़ी यह उसके हिसाब साब को काफी better space, यह गाड़ी offer करती है, एक बार इस seat को जब आपनी driving position के हिसाब से, अगर मैं adjust करूं, उसके बाद यह गाड़ी मेरे को second row में कितना space देती है, वो मैं आपको यहाँ से check करवाता हूँ, एक बर जब हम इसको पहले unlock कर लेते है यहाँ पर इसको दिया गया है system, और यहाँ पर जब आप switch होते हैं, तो आप देखे, सबसे पहले यह rare वाले अगर हम door की बात करें, तो child safety lock, power window का control आपके लिए वहाँ पर common रहेगा, चाहिए driver operate करे या आप, और यहाँ पर इस तरीके से silver finish, again आपको speaker, bottle holder, grab handle इस तरीके से seatbelt हैं, और beach वाले के लिए आपके पास normal love, यह जो आप मैटिंग्स देख रहे हैं, यह एक accessories का part है, जो कि अभी इसमें install होनी है, मारूप इसे खुद offer नहीं करता है गाड़ी के साथ, आपको खुद accessories में इसको purchase करना परता है, लेकिन इसकी quality वो काफी अच्छी है, अगर आ यहां पर देखो, space अगर मैं बात करूँ तो मेरी height 5-48 इंच है, उसके बाद अगर आप यहां पर देखें तो मेरे पास leg room की फिलाल कोई कमी नहीं है, near room की मेरे पास यहां पर कोई कमी नहीं है, काफी spacious है, पीछे भी अगर हम मैं चाहूँ कि तीन लोग अगर मैं बैठने क कोई बात करूँ तो easily बैठ जाएंगे, हाँ अगर काफी हटे कटे हैं, तो फिर आप दो लोगों में ही comfortable होंगे, बीच में बच्चा चाहे आप adjust करें, यहां पर अगर हम की बात करूँगों तो on an average है, बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन हाँ बहुत छोटा भी नहीं है, तो fuel economy जो है वो देती है, इंजन के मामले में गाड़ी में आपको क्या power figures मिल जाते हैं, कैसा maintenance है, और इंजन बे में आपको क्या सी placements मिलती है, उन सब चीज की, सबसे पहले चीज हुड में आपको किसी type की कोई भी covering जो है वो नहीं दी गई है, सामने firewall के ऊपर कोई covering नहीं दी तो इतने पैसे देने के बाद ये चीजों से compromise मेरे इसाब से नहीं होना चाहिए, नीचे underbody में भी covering नहीं है, तो ये definitely मैं आपको कहुँगा कि ये negative point है, अब अगर transmission की बाद करूं, तो यहाँ पर AMT और manual आपके पास दोनों option रहते हैं, manual में आपको 5 speed मिलता है, engine आपके प अल्टो या वेगनार में आपको मिलता है, 66 BHP के आशपास की पावा, और 89 Nm तक का talk जो है, वो ये गाड़ी आपके डिलिवर कर देती है, चलो, आप इसे कर दिया है, यहाँ से close, और यहाँ से देखो, आप जरा एक बाद सिलारियो की profile, गाड़ी बहुत interesting सी तो definitely feel होती है, especially यह जो color आप देख रहे है न, इसकी वज़ा से गाड़ी की फूरी profile change हो चुकी है, और maximum लोगों को सिलारियो ब्लैक टिलर के साथ में शौरू की पसंद आएगी, छोटी छोटी चीजे जब आपकी गाड़ी में highlight होना शुरू हो जाती है न, तो उस गाड़ी का look जो है, व आपको कैसी लग रही है, मुझे एक बर comment section में जरूर बताना, इस गाड़ी की कीमत 7,16,000 रुपए एक शो रूम है, अगर आप manual के लिए जाते हैं, तो 55,000 रुपए कम कर लीजे, तो लगबग वही 6,60,000,000 रुपए के आसपस आपको पे करने होते हैं, इस price के साथ, इतनी लोगों का experience भी आपके सामने होगा, तो आप कितना worth समझते हैं, यहाँ पर इस गाड़ी के लिए पैसे डालना, वो भी मुझे एक बर comment section में जरूर बताना, अगर आप salary को own करते थे पहले या अभी करते हैं, तो experience आपका कैसा रहा है, वो भी जरूर बताना, उमीद करता वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा तो like, share, subscribe करना मत भूलना, बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, धन्यवाद,